Hello everyone. Today we are going to see our next chapter which is gravitation. Before going ahead, first we understand the term gravitation. So gravitation का मीनिंग बेसिकली क्या होता है? अट्रैक्शन होता है। सो gravitation है क्या? It is a force of attraction between those body which having mass. Okay, so mass की वजह से बॉडीज के बीच में कौन सा फोर्स होता है? ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। ठीक है, तो अब देखते हैं हम लोग एक छोटी सी हिस्ट्री है अबाउट the gravitation, मतलब स्टार्टिंग कहाँ से हुआ है, बिगिनिंग कहाँ से हुआ इस Gravitation के इरा में, इस फील्ड में। तो देखो, आज हम लोग जितना इजीली बोल पाते हैं कि अर्थ रिवॉल्व करती है अराउंड सन, अर्थ स्पिन करती है अपने एक्सिस के अबाउट, अर्थ का टाइम पीरियड ये है रिवॉल्व करने का और स्पिन करने का। स्टार्टिंग में इतना इजी नहीं था सब कुछ कह पाना। लोगों ने अपना कंप्लीट लाइफ डिवोट कर दी इन सब डाटा को कलेक्ट करने के लिए। ओके, तो सबसे पहले जो कंट्रीब्यूशन रहा है वो किसका रहा है? टुलोमी का। टुलोमी बेसिकली एक एस्ट्रोनॉमर थे, उन्होंने एक थ्योरी दी थी जिसको हम बोलते हैं थ्योरी ऑफ जियोसेंट्रिज्म। अब थ्योरी ऑफ जियोसेंट्रिज्म क्या बोलती है? देखो, जियो का मीनिंग होता है अर्थ, सेंट्रिज्म मतलब लाई एट सेंटर, मतलब जो अर्थ है वो सेंटर पे लाई करती है और जितने भी अदर प्लैनेट्स हैं, जो अर्थ है, आप अदर जो प्लैनेट्स हैं और जो हमारा सन है वो सभी रिवॉल्व करते हैं around the earth in a circular orbit. ये बात किसने कही थी? टुलोमी ने कहा था। ठीक है, उसके बाद हम सभी ने इस चीज को फॉलो किया। तो फाइनली आगे जाके एक साइंटिस्ट आए थे हमारे कोपरनिकस। ठीक है, उन्होंने अपनी थ्योरी दी थ्योरी ऑफ हीलियोसेंट्रिज्म। अब थ्योरी ऑफ हीलियोसेंट्रिज्म क्या बोलती है? ये देखो, हीलियो मतलब होता है सन, सेंट्रिज्म मतलब लाई एट सेंटर, मतलब सन सेंटर पे लाई करता है और जितने भी हमारे प्लैनेट्स हैं, अर्थ है, वो सभी रिवॉल्व करते हैं in the circular orbit around the sun, मतलब सन स्टेशनरी है। ये बात किसने बोला था? कोपरनिकस ने। ओके, अभी तक ये जो दोनों थ्योरी है बेसिकली हाइपोथेसिस है, मतलब हाइपोथेसिस मतलब एक हमारे पास कोई भी एक एक्सपेरिमेंटल प्रूफ नहीं है इन दोनों का। ठीक है, लोगों ने जो ऑब्जर्व किया उसी के बिहाफ पे वो अपनी थ्योरेटिकल अप्रोच बता पा रहे हैं। ठीक है, आगे जाके हमारे एक एस्ट्रोनॉमर थे टाइको ब्राहे, उन्होंने क्या किया, with the help of telescope उन्होंने नाइट स्काई की मैपिंग करी। नाइट स्काई का मैपिंग का मतलब क्या है, उन्होंने 25 ईयर तक नाइट स्काई को ऑब्जर्व किया और आप अपने मैप ड्रॉ करें कि मतलब उन्होंने मान लो आज ऑब्जर्व किया, ये मान लो प्लेनेट यहाँ पे था, नेक्स्ट डे मान लो प्लेनेट यहाँ पे आ गया और नेक्स्ट डे यहाँ पे आ गया, तो ऐसे करके उन्होंने अपने मैप्स ड्रॉ करे हर एक प्लैनेट के लिए। ठीक है, तो ये जो वर्क किया उन्होंने 25 ईयर्स तक किया।
ओके, बट उन मैप्स को ड्रॉ करने के बाद वो कुछ कंक्लूड नहीं कर पाए कि एक्चुअली में हो क्या रहा है। ठीक है, उनके बाद उनका जो असिस्टेंट था जोहानस केपलर, उसने क्या किया, उन सभी मैप्स को कंपाइल किया, स्टडी किया और उससे कंक्लूजन क्या निकाला कि उन्होंने उनको फॉर्मुलेट कर दिया। मतलब जो मैप्स थे, जो मैप्स आपको डाटा दे रहे हैं, उसको उन्होंने फॉर्मुलेट कर दिया, जिसको आज हम क्या बोलते हैं, laws of planetary motion. Okay, उन्होंने अपने तीन लॉ दिए थे in the law of planetary motion, जिसको हम पढ़ेंगे आगे अपने फर्दर चैप्टर के अंदर अच्छी तरह डिटेल में। ओके, बट यहाँ तक भी ना अभी हमारी जो कहानी है वो खत्म नहीं हुई। अब इन्होंने ये लॉ तो दे दिए, बट इसको ये अभी तक मैथमेटिकल प्रूफ नहीं कर पाए कि ये ऐसा ही क्यों हो रहा है। ठीक है, अब ये काम किसने किया, हमारे आइजैक न्यूटन साहब ने। जो हमारे न्यूटन साहब थे उन्होंने क्या किया, जो लॉ हमारे केपलर ने दिए थे उसको मैथमेटिकल प्रूफ कर दिया। ओके, जिस वजह से इनका आज बहुत नाम है इस Gravitation के इरा के अंदर। ठीक है, ओके, आपको मैं बात और बता दूँ वैसे कि ये जो इन्होंने Gravitation के फील्ड में इतना कंट्रीब्यूशन किया था वो भी एक, एक लॉकडाउन का पीरियड था वैसे। ठीक है, 65 में यूके के अंदर भी एक लॉकडाउन हुआ था प्लेग की वजह से। ठीक है, उस टाइम इन्होंने बहुत सारा कंट्रीब्यूशन किया लाइट में, मतलब जो हम लोग पढ़ते हैं प्रिज्म वगैरह के केस में, और Gravitation के फील्ड में बहुत काम किया इन्होंने घर बैठ के अपने, अपने आप को क्वारंटीन करके। ठीक है, तो उस टाइम इन्होंने बहुत सारा स्टडी किया और बा-, बाद में इन्होंने इस अपने पेपर को पब्लिश कर दिया। ओके, तो बोल सकते हैं जो मेन कंट्रीब्यूशन रहा एट the last वो किसका रहा है यहाँ पे, न्यूटन का रहा है, क्योंकि उसने हर एक फॉर्मूले को प्रूफ कर दिया मैथमेटिकल। ओके, तो फाइनली हमारे पास क्या कंक्लूजन निकला कि जिन बॉडीज के पास मास है उन बॉडी के बीच में क्या है, Gravitation फोर्स है। ओके, उन्होंने कैसे इस चीज को कंपेयर किया था, with the help of two phenomena. First phenomena किसके बीच में देखा उन्होंने, मून के बीच में और अर्थ के बीच में। उन्होंने क्या देखा भाई, जो फोर्स मून और अर्थ के बीच में है वही फोर्स अर्थ और उस एप्पल के बीच में भी है, जो एप्पल उन्होंने ऑब्जर्व किया था उस टाइम पे। उन्होंने बोले दोनों फोर्स आइडेंटिकल ही है, मतलब सेम ही है, सिमिलर नेचर के ही है। ओके, तो बाद में उन्होंने फो-, उनको कंपाइल किया और फाइनली एक, हमें एक फॉर्मूला दिया था जिसको हम क्या बोलते हैं आज, न्यूटन्स लॉज ऑफ Gravitation। अब ये जो न्यूटन्स लॉ ऑफ Gravitation है बेसिकली है क्या, देखो अगर आपके पास मान लो कोई दो पॉइंट मास है एम वन एम टू, उनके बीच में सेपरेशन मान लो कितना है आर, तो ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा हम क्या बोलेंगे, ये वाला मास इसके ऊपर फोर्स लगा रहा है और ये वाला मास इसके ऊपर फोर्स लगा रहा है। अब ये फोर्स कौन सा होगा, force on one due to two, ये फोर्स का होगा force on two due to one. तो हमने क्या बोले, कैसे फोर्स है मेरे, एक्शन रिएक्शन फोर्स है। एक्शन रिएक्शन फोर्स के तीन अपने क्राइटेरिया होते हैं। फर्स्ट क्या होता है कि ये दो डिफरेंट बॉडी पे एक्ट करते हैं, यहाँ पे दो डिफरेंट बॉडी है। दूसरी बात क्या है, जो फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है वो इक्वल होता है। हम बोल सकते हैं कि एफ वन टू का जो मैग्नीट्यूड है वो किसके बराबर है, एफ टू वन के। और जो तीसरा कैरेक्टरिस्टिक्स है एक्शन रिएक्शन फोर्स का, वो क्या होता है, डायरेक्शन ऑफ, जो डायरेक्शन होगा दोनों का वो कैसा होगा, ऑपोजिट होगा। ठीक है, मतलब अगर ये एक फोर्स प्लस एक्स में तो एक फोर्स माइनस एक्स में होगा। ठीक है, तो ये तीनों क्राइटेरिया फुलफिल कर रहा है तो हम इसको बोल सकते हैं कैसा फोर्स हमारा, एक्शन रिएक्शन फोर्स है। ओके, सेकंड पॉइंट क्या है इस फॉर्मूले के रिगार्डिंग, इस फोर्स के रिगार्डिंग, कि जो ये फोर्स है ना वो सराउंडिंग मीडियम पे डिपेंड नहीं करता है। सराउंडिंग मीडियम का मतलब क्या है, अगर यहाँ पे मान लो अगर मेरा इंटरवेनिंग मीडियम एयर है, मतलब अगर दूसरा मीडियम मान लो जिसमें प्लेस्ड है, अगर वो एयर है, तो यही फोर्स जब रहेगा जब आप इन दोनों को प्लेस कर दोगे वाटर के अंदर, तो भले ही चाहे सराउंडिंग में कैसा भी मीडियम हो, ये फोर्स कभी चेंज नहीं होने वाला। तो बोल सकते हो it is independent on the surrounding medium. And third point about the given formula is कि जो फोर्स है वो बेसिकली सेंट्रल फोर्स है। आप क्या देख रहे हो, ये दो पॉइंट मास है और इनकी ये बेसिकली क्या है, सेंट्रल एक्सिस। तो जो डायरेक्शन ऑफ फोर्स है वो अलोंग the क्या है, सेंट्रल एक्सिस या सेंट्रल एक्सिस। तो इस वजह से हम इसको क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, central force. Okay, and the fourth thing is ये जो लो है बेसिकली वो एक इनवर्स स्क्वायर लो है। अगर आपके पास कोई भी एक फोर्स है इस गिवन एक्स गिवन फॉर्म में, तो इसको आप क्या रीड करते हो, ये आपका इनवर्स क्योंकि नीचे है, इनवर्स स्क्वायर लो है। ओके, तो ये कुछ स्पेशल फीचर थे इस गिवन फोर्स के, और आपको याद रखना है जो फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है between the two point masses is equal to G. Here G is the, here G is the universal gravitational constant which value is equal to 6.67 into 10 की power minus 11 newton metre square divide by KG square. आपको ये वैल्यू याद रखना है। ओके, और ये जो जी है वो आपका सराउंडिंग मीडियम पे डिपेंड नहीं करता, ये बात आपको याद रखनी है। ओके, तो ये बहुत बेसिक सा आइडिया था हमारे पास। इस फोर्स का क्या आ चुका है, मैग्नीट्यूड आ चुका है, क्योंकि अब बट फोर्स कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है, तो आपको अब इस फोर्स को लिखना पड़ेगा अपने वेक्टर फॉर्म में। तो वेक्टर फॉर्म में आप कैसे लिखोगे भाई, देखो भाई मान लेते हैं कि हमारे पास ये दो पॉइंट मास है वही अपने, ये एम वन है, एम टू है, सेपरेशन are है। तो अब तक हमने पढ़ा है वेक्टर में, अगर मैं बोलता हूं ये मान लो मेरा वन पॉइंट है, ये सेकंड पॉइंट है, अगर मान लो वेक्टर इस डायरेक्शन में है और ये डिस्टेंस मान लो मेरे पास कितना है आर, तो मैं क्या लिखूंगा इसको, are to one vector है ये। कैसे लिखते हैं देखो, जिस तरफ एरो होगा ना आपका वो पहले आएगा और जहाँ से स्टार्ट हुआ एरो बाद में आएगा, ऐसे याद रख लो इसको आप। अगर मैं बोलूं कि एक वेक्टर मेरे पास इस डायरेक्शन में है तो ये मेरे पास क्या है, आर वन टू वेक्टर है, ठीक है। तो इसको आप याद रखना कैसे नोटेशन लेना है आपको, ठीक है। तो आपने क्या देखा भाई, फोर्स एफ वन टू इस डायरेक्शन में है और are to one भी मेरा इस डायरेक्शन में है, ठीक है, और आर वन टू मेरा इस डायरेक्शन में होगा। बोल सकता हूं ना मैं बात, आर वन टू इस डायरेक्शन में होगा, are to one इस डायरेक्शन में होगा। तो जो फोर्स आएगा एफ वन टू वो किसके बराबर होगा मेरा, G M one M two upon में आर वन टू का क्यूब। अब इसको हमने कैसे लिखा है वो भी बता देता हूं आपको। देखो अब तक हमने क्या देखा था, फोर्स का मैग्नीट्यूड देखा था, वो क्या आया था मेरे पास, G M one M two upon में आर वन टू का स्क्वायर। अगर इसको मैं R, R one two vector से मल्टीप्लाई कर दूँ, भाई साथ में एक डायरेक्शन भी होगी इसकी। अब यहाँ पे जो यूनिट वेक्टर है आपको क्या बताता है, डायरेक्शन बताता है। अगर आप इसको are to one से मल्टीप्लाई कर दोगे और are to one से डिवाइड कर दोगे तो नीचे क्या हो जाएगा, क्यूब हो जाएगा। और ये मेरे पास क्या बन चुका है, एक कंप्लीट वेक्टर बन चुका है, क्योंकि are to one basically होता क्या है, are to one का मैग्नीट्यूड और are to one का डायरेक्शन। जो यूनिट वेक्टर हमेशा आपको डायरेक्शन देता है। ओके, तो बहुत बेसिक सी बात आपको पता होनी चाहिए कि हमारा वेक्टर फॉर्म में जो फॉर्मूला है वो ये है, minus G M one M two upon R one two का क्यूब इंटू में R one two vector. Okay, so next हम देखते हैं, अब तक ये जो फोर्स है वो खाली दो पॉइंट मास के बीच में है। अगर मान लो मेरे पास ज्यादा मासेज हो गए, ज्यादा पॉइंट मास हो गए, तो हम लोग कैसे उनसे डील करेंगे, तो हम देखते हैं। फिर हम उस टाइम पे यूज करेंगे अपना प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन। अब प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन आपको बताता क्या है, इसका फिजिकल मतलब क्या है पहले आपको ये समझना पड़ेगा। देखो अगर आपके पास मान लो कोई दो पॉइंट मास है, एक मास एम वन एक मास एम टू है, तो हम क्या बोलेंगे, इसके ऊपर एक फोर्स लग रहा होगा एफ वन टू जो ये लगा रहा है, ठीक है। अब जो फोर्स है इन दो मास के बीच में और इस पे एक फोर्स लग रहा होगा एफ टू वन, अब जो फोर्स है इन दो पॉइंट, दो पॉइंट मास के बीच में, वो इस बात पर डिपेंड नहीं करता कि उसके सराउंडिंग में कितने मास रखे हैं। अगर मान लो मैं यहाँ पे एक मास और प्लेस कर दूँ, अभी भी इन दोनों के बीच में फोर्स इतना ही रहने वाला है, ठीक है। तो आप क्या बोलोगे, it state that the force between the two point two object is independent on the presence of other object. मतलब जो फोर्स होगा दो पार्टिकल के बीच में वो इस बात पर डिपेंड नहीं करेगा कि सराउंडिंग में आपके कितने मास और प्लेस्ड है, वो उन पे क्या है, इंडिपेंडेंट है, ठीक है। ओके, सो ये बेसिकली एक मतलब फ़िज़िकल मीनिंग होता है प्रिंसिपल ऑफ़ सुपरपोजिशन का। आपको याद रखना है, कई बार यूज़ होता है फिजिक्स के अंदर, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है मतलब इसका जो मीनिंग क्या आता है इस प्रिंसिपल ऑफ़ सुपरपोजिशन का? It state that the net force on a the net force of multiple masses on a given mass is equal to the vector sum of the force which is applied by the multiple mass individually on the given mass. अगर मान लो मेरे पास कोई मास है m1 और ये मास मान लो m2 है, ये मास m3 है और ये मास मान लो मेरे पास क्या है mn, तो हम क्या बोलेंगे, अगर मुझे m1 वाले पे नेट फोर्स निकालना है, ठीक है, तो ये फोर्स किसने लगाया, टू पे, टू ने लगाया वन वाले पे, और ये फोर्स किसने लगाया, एन ने लगाया वन के ऊपर, मतलब force on one by N particle, और ये फोर्स लग रहा है force on N one due to third. तो इस पार्टिकल पे जो नेट फोर्स होगा वो किसके बराबर होगा, इन सभी फोर्स के वेक्टर समीशन के बराबर होगा। ये कौन बता रहा है आपको, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन। ओके, तो आप लिख सकते हो the force on given mass is equal to the summation of the summation of force of the multiple mass exerted individually on the given mass. मतलब जो वो इंडिविजुअली फोर्स लगा रहे हैं इस गिवन मास पे, उन सभी का क्या है, वो वेक्टर समीशन है। तो आपको ये छोटा सा फॉर्मूला याद रखना होगा, बेसिकली वेक्टर समीशन आपको करना आना, आना चाहिए। ओके, सो नेक्स्ट हम एक ना एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं इसी के ऊपर। तो देखो, मान लेते हैं कि आपके पास कोई भी एक स्क्वायर है जिसके हर एक कॉर्नर पे एक पॉइंट मास प्लेस्ड है, और आपको बोला गया है आपके पास आपके पास एक, एक फिफ्थ मास भी है जो सेंटर पे प्लेस्ड है। आपको बताना है कि इस फिफ्थ मास पे नेट फोर्स कितना लग रहा होगा, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे, भाई ये मान लो मेरा सेंटर वाला टू एम मास है, सेंटर पे टू एम मास प्लेस्ड है, ठीक है। अब इस मास के बीच में और इस मास के बीच में भी एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, तो हम क्या बोलेंगे, force on centre by first mass. ऐसे इस डायरेक्शन में भी होगा एक force, force on centre due to second mass. ऐसे इस डायरेक्शन में होगा एक force, force on centre due to third mass. ऐसे इस डायरेक्शन में होगा जो फोर्थ पार्टिकल लगा रहा है इस पे, force on centre due to fourth one. Okay, अब इन सब का जो वेक्टर समीशन आएगा वही क्या होगा, इस पे नेट फोर्स होगा। तो एक बात आप इजीली बोल सकते हो, अब जो फोर्स होगा मतलब एफ सी वन किसके बराबर होगा, जी एम वन कितना है यहाँ पे एम, एम टू कितना है यहाँ पे टू एम अपॉन में डिस्टेंस। अगर ये मान लो डिस्टेंस ए है तो ये कितना होगा मेरे पास, ए बाय रूट टू, क्योंकि हम लोग कई बार देख चुके हैं। वो ये कितना होता है मेरे पास, रूट टू ए होता है ना, अगर ये ए है, ये ए है, तो ये कितना होता है मेरे पास? रूट टू ए। जब इसका आप हाफ करोगे तो कितना आ जाएगा यहाँ से? ए बाय रूट टू। तो डिस्टेंस कितना है इनके बीच में? आर कितना? ए बाय रूट टू। तो जब आप इसका स्क्वायर करोगे तो कितना आ जाएगा? ए स्क्वायर बाय टू। तो आफ्टर सिंप्लीफिकेशन क्या आ जाएगा मेरे पास? Four G M square upon में ए स्क्वायर। अब आप क्या देख रहे हो, जितना फोर्स ये इस पे लगाएगा उतना ही फोर्स ये इस पे लगाएगा, क्योंकि दोनों का सेम कॉन्फ़िगरेशन है। तो आप लिख सकते हो force on C due to second is also same as force on C by one. तो उन दोनों का जो मैग्नीट्यूड आ रहा है वो ये है। ओके, अब ये कितना लगाएगा इसके ऊपर, थर्ड वाला फोर्थ वाला ही देखते हैं। Force on C due to three third mass which is equal to G two M two M upon में ए स्क्वायर बाय टू। तो यहां से फोर्स कितना आ गया मेरे पास? Four eight G M square upon में ए स्क्वायर। ठीक है, अब यही फोर्स हमारा कौन सा है, फोर्थ वन, फोर्थ वाला भी यही होगा, क्योंकि अगेन कॉन्फ़िगरेशन सेम है यहाँ पे भी, फोर्थ वाले के लिए भी। तो मैं एक बात बोल सकता हूं, अगर मान लो ये फोर्स एफ है तो ये कितना है मेरे पास? टू एफ। ठीक है, तो अगर ये फोर्स एफ, ये टू एफ, तो नेट इस डायरेक्शन में बचा है एफ। अगर ये फोर्स एफ, ये फोर्स टू एफ, तो नेट अगेन इस डायरेक्शन में बचेगा एफ। अब इन दोनों के बीच में एंगल कितना है? 90, क्योंकि डायगोनल आपके इंटरसेक्ट करते हैं परपेंडिकुलर। ओके, तो अब इनका जो रिजल्टेंट आएगा, इनका जो एडिशन होगा वो होगा एंगुलर बाइसेक्टर। तो मैं बोल सकता हूं जो रिजल्टेंट है वो किसके बराबर होगा मेरे पास? एफ रूट टू के बराबर होगा, क्योंकि हमें पता है अगर मेरे पास कोई दो वेक्टर है उनके बीच में एंगल कितना है 90, तो उनका रिजल्टेंट क्या आता है हमेशा एफ रूट टू। अब आपको एफ पता है already, four G M square upon में ए स्क्वायर। ठीक है, तो ये बेसिकली आपके पास क्या आ चुका है? Net force, net force on particle which is placed at C. Okay, तो ऐसे आपको अप्रोच करना है इन प्रिंसिपल ऑफ या प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन को आपको ऐसे अप्लाई करना है। ठीक है, तो ये एक बहुत बेसिक सा क्वेश्चन था। अब आपके पास ना क्वेश्चन कैसे भी आ सकते हैं। अगर मैं बोल दूं कि मेरे पास कोई भी इक्विलेटरल है, इसके सेंटर पे मान लो कोई मास प्लेस्ड है, तो जब आप अगेन कर सकते हो यहाँ पे मास है, यहाँ पे मास है, यहाँ पे मास है, तो अगेन आप डील कर सकते हो। ठीक है, आपको वेक्टर्स लॉ अप्लाई करना आना चाहिए, बेसिक बेसिक लॉ जरूर है। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं relation between capital G and small G. Okay, तो देखो मान लेते हैं कि हमारे पास ये अर्थ है, Let suppose it is earth which mass is M E और ये मान लो मेरे पास कोई भी एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास कितना है? एम और हम क्या बोलते हैं कि इसके पास ही मास है, इसके पास ही मास है। तो इन दोनों के बीच में ग्रेविटेशन फोर्स होगा। अब इस ब्लॉक पे जो फोर्स लग रहा होगा वो नीचे की तरफ़ होगा। तो हम क्या बोलेंगे, जब इस ब्लॉक का एफबीडी बनाएँगे, या बोल सकता हूँ जो ग्रेविटेशन फोर्स लगाया अर्थ ने इस ऑब्जेक्ट के ऊपर, वो किसके बराबर होगा? फोर्स किसके बराबर होता है मेरे पास? मास इंटू एक्सेलेरेशन के बराबर होता है। ओके तो देखो, अब हम लिख सकते हैं जो मेरा फोर्स है और जो फोर्स लग रहा है वो कौन सा है यहाँ पे? ग्रेविटेशन फोर्स है तो क्या लिखूं मैं? G mass of earth mass of object divide by separation का स्क्वायर और फोर्स हमने पढ़ा अभी तक क्या होता है? मास इंटू एक्सेलेरेशन तो जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो यहाँ से मेरे पास क्या आ जाएगा? जो एक्सेलेरेशन है, वो किसके बराबर है? जी एम ई अपॉन में आर स्क्वायर और अगर खाली ग्रेविटी एक्सेलेरेट करती है, या जो जो एक्सेलेरेशन होता है ग्रेविटी की वजह से उसको हम क्या लिखते हैं? स्मॉल जी तो ये बेसिकली नोटेशन है एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के लिए स्पेसिफिक जो है, ठीक है, वो किसके बराबर आ चुका है मेरे पास? जी एम ई अपॉन में आर स्क्वायर अब आपको ये पता है मास ऑफ़ अर्थ कितना होता है? सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी फोर के जी और आपको ये भी बात पता है कि रेडियस ऑफ़ अर्थ कितना होता है? Six point four into ten की पावर सिक्स मीटर। जब आप इन सभी वैल्यू को पुट करते हो तो फाइनली मेरे पास वैल्यू आता है nine point eight one metre per second square. ठीक है? तो जो यहाँ से वो वैल्यू आती है नाइन पॉइंट एट वन की। ओके। अब एक्चुअली में जो हमारे पास ये फॉर्मूला है G equal to capital G M upon में आर स्क्वायर ये बेसिकली एक जनरल फॉर्मूला है। हमने अभी बात करी है किसकी? अर्थ के लिए बात करिए अगर मान लो मेरे पास ये मून होता है, कोई अदर प्लेनेट होता, उस केस में हम इसको क्या लिखते? जी ठीक है? जी किसी के लिए हो सकता है सैटेलाइट के लिए भी हो सकता है प्लेनेट के लिए भी हो सकता है मून के लिए भी हो सकता है। स्मॉल जी जो बेसिकली क्या है? जी एम अपॉन में आर स्क्वायर आर बेसिकली क्या है देखो? आर वो पॉइंट है जहाँ पे आप क्या निकाल रहे हो? एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी निकाल रहे हो सेंटर से। ओके ये तो आपको पता है रेडियस हमने यहाँ पे लिया है। क्योंकि हम लोग जो एक्सेलेरेशन निकाल रहे हो, कहाँ पे निकाल रहे हैं अभी? सरफेस पे निकाल रहे हैं। तो आपको याद रखना है आर बेसिकली वो डिस्टेंस है सेंटर से जहाँ पे आप value of G find out कर रहे हो। ओके तो हम लोग क्या करते हैं, एक छोटा सा न्यूमेरिकल ले लेते हैं, थोड़ा सा इसको अच्छी तरह अंडरस्टैंड करने के लिए आपको कैसे फॉर्मूला यूज़ करना है। तो देखो, मान लेते हैं कि हमारे पास कोई भी एक प्लेनेट है जिसका जो जिसका जो मास है वो nine times of mass of क्या है? अर्थ मतलब mass of planet is equal to nine times of mass of earth और जो रेडियस ऑफ़ प्लेनेट है वो बेसिकली क्या है? Twice of radius of earth. ये मुझे गिवन है डाटा। अब मुझसे पूछा गया कि उस गिवन प्लेनेट की आपको जी की वैल्यू निकालनी है, स्मॉल जी की वैल्यू निकालनी है। तो हम लोग कैसे करेंगे, इन सभी डाटा को यहाँ पुट कर देंगे। तो हम क्या लिखेंगे, the small g is equal to G mass of planet कितना है यहाँ पे, nine times of mass of earth divide by radius of planet कितना है, two times the radius of earth का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ से मेरे पास कितना आ चुका है, nine by four G M E upon में आर ई स्क्वायर। और इसी को आपने अभी रीड किया था, वो किसके बराबर होता है मेरे पास, जी के बराबर होता है। तो हम लोग लिख सकते हैं कि जो जी ऑफ गिवन प्लैनेट वो किसके बराबर है, nine by four times of G of earth. Okay, तो एक बहुत बेसिक सा क्वेश्चन हो है ये। अब हम लोग नेक्स्ट क्या देखते हैं, अभी तक मैंने क्या देखा था, सरफेस पे वैल्यू ऑफ जी क्या होता है। अब आपको एक बात पता है, जैसे जैसे आप हाइट पे जाते हो आपकी वैल्यू ऑफ जी क्या होती है, डिक्रीज होती है। जैसे जैसे आप डेप्थ में जाते हो तो value of G again decrease होता है। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो जिनके ऊपर हमारा जी की वैल्यू डिपेंड करती है, तो उनको हम स्टडी करते हैं डिटेल में। ओके, तो नेक्स्ट क्या है, variation in G. So first क्या है, variation in G with height. मान लेते हैं कि आपके पास कोई भी एक पॉइंट है पी जिसकी हाइट सरफेस से कितनी है, एच। अब आपको बताना है कि इस गिवन पॉइंट पी पे वैल्यू ऑफ स्मॉल जी क्या है। ओके, तो मैंने अभी आपको बताया था जो वहाँ पे फॉर्मूला था, भाई अगर मान लो मैं आपसे कहूँ कि value of G at point P क्या हो जाएगा, देखो जी एम अपॉन में आर, बेसिकली वहाँ पे क्या था, देखो जहाँ पे आप वैल्यू ऑफ जी निकाल रहे हो उसका डिस्टेंस कहाँ से, सेंटर से। अब ये डिस्टेंस किसके बराबर होगा, देखो अगर ये एच है ये आर है तो आर प्लस एच किसके बराबर है, यहाँ पे स्मॉल are के बराबर है, तो उसका आप स्क्वायर कर दोगे तो ये बेसिकली क्या है, value of G at a point P. Okay, और जी की वैल्यू सरफेस पे कितनी होती है, स्मॉल जी होती है, जिसको हम सिंपली लिख सकते हैं, और वो किसके बराबर है, जी एम अपॉन में आर स्क्वायर के। अगर मैं इस टर्म को इससे डिवाइड कर दूँ तो मेरे पास एक्सप्रेशन कुछ नहीं आने वाला है, ठीक है। So value of G at point P is equal to G at surface into में R square radius of earth का स्क्वायर आर प्लस एच का होल स्क्वायर। ओके, सो आपको ये छोटा सा फॉर्मूला याद रखना है अगर आपको वैल्यू ऑफ जी निकालना है किसी भी हाइट एच पे। ये हाइट आपने कहाँ से ली है, सरफेस से ली है। ओके, अब नेक्स्ट देखते हैं। अब इसमें ना हमने एक स्पेशल केस देखा है कि अगर मान लो आपका एच काफी कम है किससे, रेडियस से। तो उस केस में जो हमारा गिवन एक्सप्रेशन है उसको हम लिख सकते हैं जी इंटू में one minus two H upon में आर। तो आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, ये value of g at a height h for a small height, ठीक है। और आपको ये भी याद रखना है, अभी आपने देखा था यहाँ पे कि इस पॉइंट पे जो जी की वैल्यू है बेसिकली क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल ऑफ सेपरेशन का स्क्वायर, है ना, क्योंकि आपको ये हेल्प करेगा जब आप ग्राफ ड्रॉ करोगे। आप देख पा रहे हो यहाँ से कैसा ग्राफ बनेगा आपका, हाइपरबोला बनने वाला है, क्योंकि मैंने आपको बताया कई बार if y is inversely proportional to x, अगर इसको मैं एक्स मान लेता हूँ तो आप क्या बोलोगे, ग्राफ कैसा बनेगा यहाँ से, हाइपरबोला, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, छोटा सा न्यूमेरिकल ले लेते हैं इसी फॉर्मूले के ऊपर कि आपको कहाँ पे ये फॉर्मूला यूज करना है, कहाँ पे ये फॉर्मूला यूज करना है, ठीक है। तो बोला क्या, find the value of g at height h which is equal to quarter of radius of earth, मतलब जो एच है वो बेसिकली वो quarter of radius of earth है। तो आप क्या देख रहे हो यहाँ पे ये वाली कंडीशन तो फुलफिल हो नहीं रही है, तो हम किसका यूज करेंगे यहाँ पे, अपने इस वाले फॉर्मूले का यूज करेंगे। So value of g at point P is equal to क्या हो जाएगा अब यहाँ पे, g r square divide by r plus h कितना है यहाँ पे, आर प्लस एच का, आर प्लस एच का होल स्क्वायर, ओके। तो जब इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो कितना आ जाएगा, g r square five r upon four का होल स्क्वायर। तो फाइनली कितना है मेरे पास, sixteen upon twenty five into में जी। तो ये बेसिकली क्या है, value of g at a given point. So अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इसी में, find the value of g at a height 36 kilometre from the surface of earth. अब आपको बताना है कि वैल्यू ऑफ स्मॉल जी क्या होगा इस गिवन हाइट पे। सो, अब ये जो हाइट है 36 किलोमीटर, वो इस कंडीशन को फुलफिल कर रही है, आप देख रहे हो कि जो 36 किलोमीटर है वो 6400 के क्या है, कंपैरिजन में नेग्लिजिबल है। तो इसको हम बोल सकते हैं यहाँ पे हम लोग किसका यूज करेंगे, अब वो गिवन फॉर्मूले का यूज करेंगे। सो वैल्यू ऑफ जी क्या आ जाएगा यहाँ से, जी वन माइनस टू एच कितना है 36, और रेडियस ऑफ अर्थ कितना होता है 6400 किलोमीटर। तो आफ्टर सिंप्लीफिकेशन के बाद कितना आ जाएगा यहाँ से, 0.99 जी। ओके, तो ये आप देख चुके हो कि आपको कहाँ पे ये वाला फॉर्मूला यूज करना है और कहाँ पे ये वाला फॉर्मूला यूज करना है, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं variation in g with depth. Okay, so अब हम मान लेते हैं कि हमारे पास कोई भी एक पॉइंट पी है जो अर्थ के अंदर लाई कर रहा है और अर्थ के सरफेस से डिस्टेंस कितना है इसका, डी। ओके, तो आपको याद रखना है जो डी डिस्टेंस है वो कहाँ से, सरफेस से है।
ठीक है, तो अब जो हमारे पास वैल्यू ऑफ जी होगा इस गिवन पॉइंट पी पे वो किसके बराबर आएगा? G one minus D upon R. D basically क्या है? Distance of that point where we have to find out the value of g from the surface of earth. तो आपको एक छोटा सा फॉर्मूला अगेन याद रखना पड़ेगा। ठीक है, अब इसको आप प्रूफ भी कर सकते हो। वैसे प्रूफ कैसे करोगे? अभी हमने क्या देखा था भाई, जो जी होता है वो क्या होता है? जी एम अपॉन में आर स्क्वायर होता है। तो अगर आप मास की वैल्यू रखो, मास क्या होता है आपका? डेंसिटी इंटू में वॉल्यूम। ठीक है, तो सरफेस पे वैल्यू ऑफ जी कितना आ गया आपका? Four by three pi g rho R. ये बेसिकली क्या आ गया? सरफेस के ऊपर वैल्यू ऑफ जी आ चुका है, अगर आर कैपिटल आर के बराबर होगा तो। अगर हम, हमने क्या माना कि सेंटर से डिस्टेंस कितना है मेरे पास? स्मॉल are, तो इस पॉइंट पे वैल्यू ऑफ स्मॉल जी क्या हो जाएगा मेरे पास? Four pi by three g rho into में आर। ओके, और इस आर को आप क्या लिख सकते हो अब? इस आर को आप लिख सकते हो अब कैपिटल आर माइनस डी। अगर मैं यहां से आर कॉमन ले लूं तो मेरे पास कितना आ जाएगा यहां से? One minus D upon R. Okay, अब ये बेसिकली क्या था मेरे पास? सिंपल जी सरफेस के ऊपर, तो हम इसको बोल सकते हैं बेसिकली क्या आ गया मेरा? अब जी आ चुका है। ठीक है, तो इस तरीके से भी आप इसको प्रूफ कर सकते हो, बट यहाँ पे अभी प्रूफ मैटर नहीं कर रहा, तो आपको ये छोटा सा फॉर्मूला याद रखना है। अगेन बोल रहा हूं, डी डिस्टेंस कहां से है? सरफेस से। ठीक है, ओके, तो इस, इस फॉर्मूले को हम लोग यूज करते हैं अपने न्यूमेरिकल में। बोला गया है find the value of g at a point which is situate R by four from the centre. अब मुझे दिया है डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर, और डी कहां से होता है? सरफेस से। ओके, तो आप एक बात बोल सकते हो कि अगर सेंटर से डिस्टेंस कितना है आर बाय फोर, तो यहां से कितना होगा ये R minus R by four, क्योंकि अगर ये मान लो मेरे पास अर्थ है, ठीक है, ये रेडियस हो गया। अब यहां से डिस्टेंस कितना है आर बाय फोर, तो यहां से कितना होगा ये distance three R by four. ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे जो डेप्थ है वो कितनी है इसकी थ्री आर बाय फोर। तो value of g at point P क्या आ जाएगा यहां से जी वन माइनस डी कितना है three R by four divide by R, तो यहां से मेरे पास आ चुका है वो जी बाय फोर। ओके, तो आपको ऐसे अप्रोच करना है इन क्वेश्चनों में। सो अब जो नेक्स्ट केस है हमारा variation in g with rotation of earth. भाई अब हमें पता है जो हमारी अर्थ है वो अपने एक्सिस के अबाउट स्पिन करती है, ठीक है, उसकी जो एंगुलर वेलोसिटी वो मान लो कितना है यहाँ पे? ओमेगा। और हमने क्या कि कोई भी एक पॉइंट ले लिया उस सरफेस के ऊपर which makes angle theta with the equatorial line ठीक है। तो अब जो मेरे पास वैल्यू ऑफ जी होगा इस पॉइंट पे वो किसके बराबर आएगा? G minus omega square R cos square theta. Okay, तो आपको एक छोटा सा फॉर्मूला अगेन याद रखना पड़ेगा। ये बेसिकली क्या है? Value of G at a certain point P which is lie at, at angle theta from the equatorial plane या एक्सिस। ओके, तो आप देख चुके हो, देखो अगर हम लोग इस पॉइंट को यहाँ पे ले लें इक्वेटर पे, तो थीटा कितना हो जाएगा? जीरो। तो वैल्यू ऑफ जी क्या आ जाएगा यहाँ पे? G minus omega square R, क्योंकि थीटा कोस जीरो क्या होता है? वन। तो मेरे पास एक्सप्रेशन कुछ ये आ जाएगा किस पे? When theta is equal to zero degree. और अगर मान लो इस पॉइंट को मैं ले लूं पोल पे, तो एंगल कितना हो जाएगा? 90, और कोस 90 क्या होता है? जीरो। तो ये पूरी टर्म क्या हो जाएगी? जीरो। तो हम क्या बोलेंगे, जो वैल्यू ऑफ जी है पोल पे वो किसके बराबर है? 9.81 के बराबर है। बट जो वैल्यू ऑफ जी है वो इक्वेटर पे वो 9.81 के बराबर नहीं है, वो कुछ स्लाइटली कम है। तो एक कंक्लूजन क्या निकला यहाँ से? Value of G at equator is lesser than value of G at point pole. ठीक है, तो आपको ये छोटी सी बात अगेन याद रखना है। ओके, सो अब हम लोग अपने उस ग्राफ को देख रहे हैं जिसके बारे में मैंने आपसे पहले बात किया था कि कई बार डायरेक्टली ग्राफ पूछता है, कई क्वेश्चनों में ग्राफ पूछा गया है। ठीक है, तो देखो अब हमें ग्राफ ड्रॉ करना है स्मॉल जी के बीच में और सेपरेशन के बीच में। सेपरेशन मैंने कहां से लिया है? सेंटर से लिया है, अर्थ के सेंटर से लिया है। ठीक है, तो आप क्या देखते हो, जब तक आपका आर कैपिटल आर के बराबर नहीं होता तो आपकी वैल्यू ऑफ जी इंक्रीज करती है लीनियरली। अब ये कैसे बताया आपने, अभी मैंने आपको बताया था स्मॉल जी क्या होता है, four pi by three rho G into में आर. ठीक है, जब तक ये आर कैपिटल आर के बराबर नहीं हो जाएगा तो आपकी वैल्यू इंक्रीज होती जाएगी और जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो लाइन कैसी बनेगी मेरी अब स्ट्रेट। और अब अगर सेपरेशन ज्यादा हो जाएगा कैपिटल आर से, अब आपकी वैल्यू ऑफ जी क्या हो रही है, अब ये डिक्रीज कर रही है। ओके, तो वैल्यू ऑफ जी जब डिक्रीज करेगा तो, और यहां पे एक्सप्रेशन कैसा बन रहा है आपका, हाइपरबोलिक, तो कर्व कुछ ऐसा बनेगा। ठीक है, तो आपको याद रखना है, कई बार डायरेक्टली एग्जाम में पूछते हैं, ग्राफ ही पूछते हैं। ओके।